Hello दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। ये देखिए सब्जी हमारी लग रही है ना बिल्कुल कलरफुल। इस तरह काले चने और आलू की सब्जी को यहाँ मैंने घर के मसालों से बना के तैयार किया है। काला चना और आलू की सब्ज़ी देखने में जितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही ज़्यादा tasty और delicious बन के तैयार होता है। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। काला चना या इसे ब्राउन चना भी कहते हैं। काला चना और आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कप सोक किया हुआ काला चना लेंगे और चार आलू लेंगे। यहाँ मैंने मीडियम साइज़ का चार आलू लिया है। आलू को पानी से धो लेंगे। चना पानी में धोकर सात से आठ घंटे के लिए फूलने देंगे या सोक कर लेंगे। चना उबालने के लिए हम एक कुकर लेंगे। कुकर में दो कप पानी डालेंगे। पानी डालकर कुकर में काले चने डालेंगे। यहाँ मैंने चना को पानी से धो लिया है और आलू डालेंगे। आलू को मैंने अच्छे से धो लिया है और इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से आलू और चना अच्छे से पकेगा। और अब हम कुकर का ढक्कन लगा लेंगे। ढक्कन लगाकर गैस ऑन करेंगे और कुकर को गैस पर रखेंगे और हाई फ्लेम पे चार से पाँच सीटी आने देंगे। चार से पाँच सीटी आने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए हम कुकर को रखेंगे और इसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे। ये देखिए कुकर हमारा ठंडा हो गया है। हम इसे खोल कर चेक कर लेंगे। चना को हम चेक करेंगे। चेक करने के लिए चने को हम चम्मच में लेंगे और एक चना को इस तरह हाथों से दबा के देखेंगे। ये देखिए चना हमारा अच्छी तरह से पक गया है। सब्जी बनाने के लिए चना हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। और अब हम एक एक कर आलू को निकाल लेंगे और चना को भी पानी में से निकाल लेंगे और इस पानी को फेंक देंगे। चना का सब्जी बनाने के लिए यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिया है, दो टमाटर लेंगे, तीन हरी मिर्च लेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया लेंगे।
और अब सभी इंग्रेडिएंट को कट कर लेंगे। ये देखिए, प्याज को मैंने छील के बारीक काट लिया है और टमाटर को भी बारीक काट लेंगे। हरी मिर्च को मैंने इस तरह लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है और धनिया पत्ता को भी कट कर लिया। सब्जी बनाने के लिए हम एक कढ़ाई या पैन लेंगे। यहाँ मैंने एक कढ़ाई लिया है। गैस ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पे कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। ये देखिए, कढ़ाई गर्म हो गया है। हम इसमें तीन चम्मच सरसों के तेल डालेंगे। यहाँ मैंने सब्जी बनाने के लिए सरसों का तेल इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो कोई और कुकिंग ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल डालकर गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसमें साबुत मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच जीरा डालेंगे। एक तेज पत्ता को इस तरह दो टुकड़ों में तोड़कर डालेंगे। दो से तीन दालचीनी के टुकड़े डालेंगे। एक इस तरह से खोल करके बड़ी इलायची डालेंगे। एक से दो टुकड़ा जावित्री डालेंगे। इस तरह तेल में साबुत मसाले डालने से तेल में मसालों का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और अब सभी मसालों को तेल में मिला लेंगे। और अब हम तेल में बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे प्याज को एक मिनट के लिए तेल में फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, प्याज फ्राई हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। इस टाइम पे हम इसमें एक चम्मच जिंजर गार्लिक या अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसमें स्वाद अनुसार या आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालकर सभी इंग्रेडिएंट को एक बार फिर से चलाते हुए मिला लेंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे, जिससे प्याज हमारा जलेगा नहीं। सभी इंग्रेडिएंट को एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए भून लेंगे। प्याज और अदरक लहसुन हमारा भुन गया है। इस टाइम पे हम इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और लंबे टुकड़ों में कटा हुआ हरी मिर्च डालेंगे और सभी इंग्रेडिएंट को एक बार फिर से मिला लेंगे। इस तरह मिलाते हुए टमाटर को भी एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। ये देखिए, टमाटर भुन गया है और टमाटर से पानी भी छोड़ना स्टार्ट हो गया है। इस टाइम पे हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे। तीखा के लिए इसमें आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे।
और सभी मसालों को इस तरह चलाते हुए मिला लेंगे। और टमाटर को इस तरह चम्मच से दबाते हुए मसल लेंगे। मसालों को पकाने के लिए इसमें आधा कप पानी डालेंगे। पानी डालकर सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिला लेंगे। पानी डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और ग्रेवी में एक उबाल आने देंगे। ग्रेवी में उबाल आ गया है। ग्रेवी को चलाते हुए मिला लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे ग्रेवी को तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे और इसे बीच-बीच में इस तरह चलाते रहेंगे जिससे ग्रेवी हमारा तले में चिपके ना या जले ना। ये देखिए ग्रेवी हमारा अच्छे से पक गया है। मसालों ने भी तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। इस टाइम पे हम इसमें, इस टाइम पे ग्रेवी में हम हाथों से इस तरह तोड़कर आलू डालेंगे। सभी आलू को इस तरह हाथों से प्रेस करके डालेंगे। इस तरह आलू को हाथों से तोड़कर डालने से सब्जी हमारा हलवाई स्टाइल बनके तैयार होगा। आलू डालकर ग्रेवी को आलू में इस तरह चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे। इस तरह मसालों के साथ आलू को भूनने से मसालों का फ्लेवर आलू में अच्छी तरह से आ जाएगा। और अब हम सब्जी में उबला हुआ काला चना डालेंगे। चना डालकर चना को भी मसालों के साथ मिलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए इस तरह भून लेंगे। चना को मैंने मसालों के साथ भून लिया है। अब हम इसे ढक कर एक मिनट के लिए पकने देंगे। एक मिनट हो गया है, हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए चना में मसालों का अच्छा सा फ्लेवर आ गया है। सब्जी को हम एक बार फिर से मिला लेंगे। आप चाहे तो इस टाइम पे सूखी सब्जी खाना चाहते हैं तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दे, लेकिन हम यहाँ ग्रेवी वाले सब्जी बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें दो कप इस टाइम पे पानी डालेंगे। पानी डालकर हम एक बार फिर से सब्जी को मिला लेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पे सब्जी को ढककर सब्जी में एक उबाल आने देंगे। ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। इस टाइम पे हम इसे मिला लेंगे।
ये देखिए ग्रेवी हमारा पक रहा है। इस टाइम में हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला डालकर सब्जी में गरम मसाला को अच्छी तरह से मिला लेंगे। गरम मसाला डालकर सब्जी को हम एक मिनट के लिए इस तरह मिलाते हुए हाई फ्लेम पे पका लेंगे। ये देखिए सब्जी को पकाते हुए एक मिनट हो गया है। ग्रेवी भी हमारी गाढ़ी हो गई है। हमें इसे इतना ही थिक रखना है। सब्जी जैसे ठंडा होगा और भी गाढ़ा हो जाएगा और इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, सब्जी हमारी थोड़ी ठंडी हो गई है और गाढ़ी भी हो गई है। इस टाइम पे हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डालेंगे। ये देखिए दोस्तों, सब्जी हमारा बनके तैयार हो गया है। आप इसे पूड़ी, पराठा, चपाती किसी के भी साथ खाएं, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty और फ्लेवरफुल होता है। आपको मेरी वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी तो मेरी वीडियो को लाइक।